तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आज का solution. आज की इस वीडियो की मदद से हम सभी जानेंगे गुल्लक एप्लीकेशंस क्या है और आप लोग गुल्लक एप्लीकेशंस को किस तरीके से अपनी मोबाइल फ़ोन में यूज कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं गुल्लक एप्लीकेशंस दिखाई दे रही है। मैंने इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लिया है। अब चलिए मैं एप्लीकेशंस को ओपन के ऊपर क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ। यहाँ देखेंगे एप्लीकेशंस ओपन होने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलती है। अब यहाँ पर इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल रही है, लेकिन एप्लीकेशंस को यूज करने से पहले मैं आपको इसकी डाउनलोड और इसकी रेटिंग दिखाना चाहता हूँ। मैं प्ले स्टोर पे आ चुका हूँ और यहाँ से मैं गुल्लक एप्लीकेशंस को सर्च करता हूँ। यहाँ पर gullak app, यहाँ देखेंगे एप्लीकेशन सर्च करने के बाद इस तरीके से एप्लीकेशंस दिखाई दे रही है। एप्लीकेशंस में यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक लाख प्लस का डाउनलोड्स है और यहाँ पर 4.7 का रेटिंग है। ये आगे जा कर के ज़्यादा भी हो सकती है। और यहाँ पर आप लोग रिव्यूज के क्लिक करके आप लोग यहाँ पर रिव्यूज भी रीड कर सकते हैं। तो इसी तरीके से आप लोग जो है यहाँ पे रिव्यूज के ऊपर क्लिक करके यहाँ एप्लीकेशंस के रिव्यूज भी पढ़ सकते हैं। इसी तरीके से आप लोग एप्लीकेशंस को यहाँ पे डाउनलोड चाहे तो कर सकते हैं। फिलहाल मैंने तो एप्लीकेशंस डाउनलोड कर लिया है। चलिए मैं एप्लीकेशंस को अब ओपन कर लेता हूँ। यहाँ सबसे पहले नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना होगा, फिर से नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना होगा, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना होगा। यहाँ आपको वो अपना मोबाइल नंबर डालना है जिससे कि आप इसमें अकाउंट बनाना चाहते हैं और वो मोबाइल नंबर आपके पास में होना चाहिए। तो चलिए मैं अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डालता हूँ। इसके बाद आप गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगी जो कि ऑटोमेटिक फिल यहाँ पर नहीं होगी, तो आपको यहाँ पे फिल करनी पड़ेगी। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल रही। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ओटीपी फिल कर दी है और ओटीपी फिल करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिला। तो अब यहाँ पर आपको अपना फुल नेम फिल कर देनी है और यहाँ पर एज फिल कर देनी है। तो चलिए यहाँ पे मैं अपना नेम को फिल करता हूँ जो भी मेरा नाम है, और यहाँ पे मैं अपना एज को भी फिल करता हूँ। और इसके बाद यहाँ आपको I have a referral code के ऊपर क्लिक कर देनी है और यहाँ से आप चाहे तो यहाँ पे रेफरल कोड फिल कर सकते हैं। यहाँ देखेंगे यहाँ पे जो आई रेफरल कोड यदि आप यूज करते हैं तो यहाँ पे पचास रुपये आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप चाहे तो यूज कर सकते हैं। आप तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने रेफरल कोड फिल कर दिया है one R P K F G. आपको ये रेफरल कोड फिल कर देनी है और इसके बाद जो है यहाँ पर आपको एक नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देनी है। इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब यहाँ आप गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करेंगे और इस तरीके से इसे इनेबल करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे मैंने इसे फिंगरप्रिंट इसमें इनेबल कर दिया है। अब मैं रिवार्ड के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं अभी टोटल अर्निंग जीरो दिखाई दे रही है। अब देखेंगे इस एप्लीकेशन की मदद से आप लोग पैसे किस तरीके से कमा सकते हैं। इस एप्लीकेशन की मदद से पैसे कमाने के लिए यहाँ देखेंगे सबसे पहले यहाँ क्या लिखा हुआ है, रिवार्ड का ऑप्शन। यहाँ पे यदि आप लोग एक हज़ार यहाँ पे ऐड करते हैं तो आपको एक सौ पच्चीस रुपये यहाँ पे जीत सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है ऐसा।
इसी तरीके से यहाँ पे देख सकते हैं नीचे की तरफ में आएंगे तो बहुत ज़्यादा बढ़ा के दिया गया है। इसी तरीके से आप लोग इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं और इस एप्लीकेशन की मदद से आप गुल्लक में पैसे देख सकते हैं, गुल्लक अभी आ रहा है। और यहाँ पर देखेंगे सेव, यहाँ पे आप अपने पैसे को जो है गोल्ड में यहाँ पे सेव कर सकते हैं इस एप्लीकेशंस के अंदर में। और यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से ये एप्लीकेशंस दिखाई दे रही है। ये ट्रांजैक्शंस का ऑप्शंस है, ये गुल्लक का ऑप्शंस है और ये होम का ऑप्शंस है। और ये एप्लीकेशंस यही है, save on your every spend in digital gold. यहाँ पर देख सकते हैं स्विगी दिखाई दे रही है। यदि मैं इसके ऊपर क्लिक करूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से दिखाई देती है। तीन हज़ार इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं, तीन रुपये यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। इस तरीके से आप लोग ऑप्शंस देख देख के यहाँ पे जो है पता कर सकते हैं कि आपको किसमें यहाँ पे <coughs> पैसे इन्वेस्ट करनी है। यहाँ पे इस तरीके से ऑप्शंस देखने को मिल रहा है कि आप डिजिटल गोल्ड में पैसे को सेव कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे स्टेटस आपका दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से आप लोग इस एप्लीकेशंस को यूज कर सकते हैं और इस एप्लीकेशंस की मदद से आप लोग जो है डिजिटल गोल्ड में पैसे को यहाँ पे सेव कर सकते हैं। I hope कि आप लोगों को आज का वीडियो समझ में आ गई होगी।